और आप सब्सक्राइब नहीं क्या होता है कि बनाया जाता है इन सभी बातों को आज ब्रीक्ट में जानेंगे शरी सुरू करते हैं आज का विडियो बिना किसी देरी तो Banc Reconciliation Statement क्या होता है रीकॉस्द्स्थी अस्टेंट्मेंट जो बनाया जाता है कैस्द्स बूंक करने लिए इकोल करने के लिए जो बैलेंस आता है उनको इकोल करूनगे लिए कि अधे का इसका बात हीकुट है जो ह्यों we project करें पांस फोर करते हैं और पांस में is कुरता है जिसके कारण इन दोनों के बीच डिफ्रेंसेज क्रिएट हो जाते हैं अंतर आ जाता है तो क्यों आता है अंतर यह सारा इसके दो कारण है पहला टाइमिंग समय के अलग-अलग समय दूसरा एडा ना चलिए इन दुनों प्रिंदू को आडा मां से दुनों को देखते हैं टाइमिंग के कारण कैसे आता है चेक इसूट बाइद फर्म बट नट प्रेजेंट इसू कर दिया गया जो चेक है जो चेक है वो फॉर्म द्वारा इसू हो गया मैंने चेक काट के दे और दिया कर दिया सामने वाले सब्वायव को जा क्या पैसे निकाले पर्सकों लिक पर दिया गया रिकॉड कर दिया गया में वह बैंक में वह उससे इसके कारण तीसना डेरेक्ट डेविट मेंड वाइड पैंक इन वहाप अफ कस्टमर के वहाप में डेविट कोई बैलेंस डेविट कर देता है उसके बाद अमाउंट डेरेक्ली डिपोजिटेड इन बैंक अकाउंट मतलब कोई ऐसा आमोंट जो डेविट बैंक में इससे कोई मतलब भी ना हूँ तो क्या कर जाएगा डिविट कर जाए ओर इंटरेен कलेक्ट बैंक या फिर कोई बहिए आसा इंटरेस्ट जो हमें मिलता है बैंक असमें यह बैंक नों है जिसके कारण डारेक्ट पेमेंट मेड़ बाइब बैक और विहाप अपने कस्टमर के भी हाफ में अगर कोई बैंक प्यमेंट कर दे जैसे हमारा जो एक यह चार्ज होता है या फिर हम चेक्ट बुक लेते हैं उसका कोई चार्ज हो यह बहुत साइब बैंक जो हमारे एकाउंट दोरा डैरे कोई भी चेक और बिल अफिक से बिल जो डिवी डिजॉर्णर हो जाएं जिसे हम पैसे ना ले पाएं आगे एर्र के करना ज्या वक्ता है एर्र होता है जब कमिटेट इन रिकॉर्डिंग ट्रांजेक्शन बाई फार्मर कस्टमर मतलब ऐसा एर्र जो कस्टमर के द्वारा फ फर्म कस्टमर कस्टमर दो को इसे यह फिर फिर तूर्श है क्या सकता है अगर वह एक ट्रॉर्णर बैंक द्वारा कर दिया जाए जाए इंडरी ऐसा गलत रिकॉर्ड हो जाए तो दुकार्म सकते है एर अब आत हैं के प्रिपरेशन के बाहां है कि मतलब बढ़ बड़ी इस या आफ्ट एड़ज्टिक के एड़्जस्ट्मेंट के बीना या आफ्टर एड्जस्टिक के बाद करें कि अगले विडियो में तब तर की लिए नमस्कार धिन्यवात अपना ख्याल रखिए दूसरों का भी ख्याल रखिए और अगर कोई भी समस्या हो किसी प्रकार की प्रोब्लम हो मेरे सब्जेक्स रिलेटेड तो आप हमें कमेंट करके बता है हम उसको सॉल्व करने का फूरा प्रयास करेंगे